हेलो साथियों, A to Z classes में आपका स्वागत है। और आज हम लोग मोटिवेशन, जो मोटिवेशन का आज महत्व है, मोटिवेशन अभिप्रेरणा का महत्व है और अभिप्रेरणा की क्या उपयोगिता होती है, इसके बारे में जानेंगे कि क्या अभिप्रेरणा, किस तरह से अभिप्रेरणा को बढ़ाया जा सकता है, किस चीज़ों से अभिप्रेरणा घट जाती है। तो इन दोनों चीज़ों को हम जानेंगे और किस तरह से इसका हम अभिप्रेरणा का उपयोग, उपयोग, उपयोग करते हैं, किस माध्यम से हम अभिप्रेरणा को और अच्छे से जान सकते हैं, समझ सकते हैं और आपके एग्जाम में जो आ सकते हैं प्रश्न, उन्हीं पॉइंटों को हमने चुना है जो कई बार के विगत वर्षों में ये प्रश्न पूछे गए हैं। तो I hope ये सारी चीज़ें आप लोग पहले से पढ़ रहे हैं, जान रहे हैं, समझ रहे होंगे, लेकिन बस मुझे आपको मार्गदर्शन करना है आपका। बाकायदे आप सारी चीज़ें वो जानते हैं, बस ये चीज़ें हमको आपको बतानी है कि ये चीज़ें बस यही हैं। आप कहेंगे कि वो सारी चीज़ें हम जानते हैं सर, तो मुझे और अच्छा लगेगा। ठीक, इसके लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। और जितने हमारे बिहार के और यूपी के भाई बंधु हैं जो भी अपने एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं, वो अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन उन तक जब तुरंत पहुंचेगी और वो उसके साथ ही क्लास के साथ जुड़ जाएं। आगे बहुत सारी क्लासेज आपको समय से मिलने वाली, अभी दो, दो चार क्लासेज धीरे धीरे अब कई क्लासेज एक साथ आपको मिलने वाले हैं। ठीक, तो अब बात करते हैं अभिप्रेरणा का महत्व। भाई अभिप्रेरणा का महत्व क्या होता है? अभिप्रेरणा का महत्व, इसके महत्व को हम कैसे दर्शाते हैं, कुछ निम्न बिंदुओं के द्वारा हम समझाते हैं। जैसे अभिप्रेरणा किसी व्यक्ति में किसी कार्य को क्रियाशील रखने के लिए अभिप्रेरणा की, की जरूरत पड़ती है। किसी भी कार्य को जीवंत रखने के लिए, किसी भी कार्य को क्रियाशील रखने के लिए हमको मोटिवेशन यानी अभिप्रेरणा की जरूरत पड़ती है। तो उसकी ज़रूरत जब पड़ी तो उस कार्य को हम कैसे बहुत अच्छा कर सकते हैं और उस कार्य को हम कैसे रोक सकते हैं। तो पहले पॉइंट में हम बात करते हैं पुरस्कार, पुरस्कार व दंड। पुरस्कार व दंड। ठीक भाई, अभिप्रेरणा को पुरस्कार के द्वारा बढ़ाया जा सकता है। आप लोग एक बार बताइए कि पुरस्कार के द्वारा क्या अभिप्रेरणा को बढ़ाया जा सकता है? बिल्कुल। अगर छोटा बालक है, आप कहते हैं ना कि ये आज होमवर्क कर लो तुम्हें मैं एक चॉकलेट दूंगा, ठीक, वो आप कहते ही हैं, तो वो क्या करता है, उस चॉकलेट की लालच में, उस चॉकलेट की लालच में वो अपना होमवर्क करता है। वो लालच क्या है उसके लिए, वो चॉकलेट क्या है उसके लिए, एक मोटिवेशन का कार्य कर रहा है जिससे वो प्रभावित हो रहा है। अभिप्रेरणा के द्वारा वो प्रभावित हो रहा है कि ये काम करने पर मुझे चॉकलेट मिलेगा, ठीक, जिससे वो उस कार्य को करने के लिए अब स्वयं ही अभिप्रेरित होता है कि आज होमवर्क करेंगे, पापा ने कहा है आज होमवर्क करेंगे तो आज चॉकलेट मिलेगा, कल भी पापा ये कहेंगे कल होमवर्क हम करेंगे, तो इससे एक अच्छी आदतों का विकास हो जाएगा। ठीक, अच्छी आदतों का विकास हो जाएगा, जिससे पुरस्कार में हम रूप में कहते हैं ना कि क्लास में जो सबसे अच्छा अंक पाएगा उसको क्या करेंगे हम, उसको क्या करेंगे हम हम उसको एक इनाम देंगे। इनाम में आप जो चाहें अपने हिसाब से जो व्यवस्थाओं के अनुसार इनाम को रख सकते हैं कि प्रथम श्रेणी, द्वितीय श्रेणी, तृतीय श्रेणी, इस हिसाब से आप कहते हैं ना, तो क्लास के सारे बच्चे उस प्रथम, द्वितीय, तृतीय श्रेणी के, के कार्य करने के लिए, उस अवार्ड को पाने के लिए वो मेहनत करते हैं और उस अवस्थाओं को जानते हैं कि किस तरह से हम कार्य को करेंगे जिससे हम सफल हो सकें। ठीक, तो वो पुरस्कार है, पुरस्कार के द्वारा। अब हम बात करते हैं दंड। दंड भी अभिप्रेरणा को दिखाता है। दंड किस रूप में दिखाता है भाई? गलत काम करने पे आपको पुलिस द्वारा डंडा पड़ेगा, ठीक, आप जेल जाओगे, जेल में खाना अच्छा नहीं मिलता है, जेल में मच्छर काटते हैं, सोने की व्यवस्था नहीं है, बहुत सारी चीज़ों से आपको बताया जाता है कि ये काम गलत है, आप करोगे ये काम तो आपको दंड मिलेगा। तो ये क्या हो रहा है, आप उससे भी अभिप्रेरित हो रहे हैं कि दंड से भी, कि अगर हम गलत काम करते हैं तो हमको सज़ा मिलेगी, जिस प्रकार का हम गलत काम किए होंगे उस प्रकार की सज़ा रखी गई है। तो भाई हम गलत काम नहीं करेंगे, उससे भी आप प्रभावित होते हैं, वो भी मोटिवेशन लेवल है। अगर हम अच्छा कार्य करते हैं तो पुरस्कार मिलेगा, अगर गलत काम करेंगे तो भाई हमको दंड मिलेगा। तो ये दोनों चीज़ें क्या कर रही हैं, बालक को अभिप्रेरित कर रही हैं। किस रूप में? एक कार्य को करने के लिए, एक कार्य को न करने के लिए। जिसमें पुरस्कार मिल रहा है उस कार्य को करने के लिए अभिप्रेरणा प्रेरित कर रही है, और एक कार्य को जो दंड है वो नहीं करने के लिए, यानी गलत कार्यों से रोकने के लिए, यानी गलत कार्य करेंगे आपको दंड मिलेगा तो गलत काम आपको नहीं करना। तो अभिप्रेरणा ये दोनों काम करती है। यहाँ तक समझ में आया सबको? बिल्कुल समझ में आया होगा। ख है प्रशंसा व निंदा। प्रशंसा व निंदा। प्रशंसा व निंदा क्या होता है भाई? प्रशंसा, आप किसी कार्य को कहते हैं ना प्रसन्नता के साथ किसी को इतना प्रफुल्लित कर देते हैं, किसी को इतना मोटिवेट कर देते हैं कि वो कार्य को एकदम खुशी खुशी मन कर देता है। जैसे हम विगत उदाहरण दिए थे, जैसे आप कहते हैं कि आप ये काम कर लेंगे, कर लोगे, कर लोगे, आप उसको इतना बता देते हैं, इतना समझा देते हैं कि वो न चाहते हुए भी ना कहेगा इस कार्य को तो हम कर लेंगे। किसी को चापलूसी वाली प्रशंसा नहीं, कोई एक ठो प्रशंसा वो होती है जो चापलूसी करता है, और वो कहते हैं ना आयलिंग बटरिंग, तो वो मक्खन लगाने वाला काम करता है, वो वाली भी प्रशंसा होती है, वो भी अपने तरीके तरीके से मोटिवेट करता है। हम यहाँ बालक को प्रशंसा किस रूप में करेंगे कि बालक देखिए तुम ये काम कर रहे हो, काम नहीं कर रहा, काम पहले से वो कर रहा होता है, यानी वो बालक पढ़ाई पढ़ रहा होता है, आप कहते हो कि देखो पढ़ाई पढ़ रहे हो, तुम्हारी गणित बड़ी अच्छी है, तो तुम गणित वाले फील्ड में जाओगे तो बड़ा अच्छा करोगे। किसी को बायोलॉजी बड़ी अच्छी लगती है तो वो कहोगे कि बायो वाले फील्ड में जाओ तो बड़ा अच्छा लगेगा। किसी को टेक्निकल चीज़ें बड़ी अच्छी लगती हैं तो आप उसको उस फील्ड में भेजोगे, उसकी प्रशंसा करोगे कि तुम इस फील्ड में जाओगे तो ये कार्य बेहतर से बेहतर करोगे, तुमको ये प्रसिद्धि मिलेगी, ये करोगे, वो कर पाओगे। मतलब उसको उसकी रुचि के अनुसार अगर कार्य दिया जाएगा, उसके उसकी प्रशंसा की जाएगी कि तुम कार्य बहुत इस फील्ड में बहुत अच्छा कर रहे हो, भगवान करेगा कि तुम आगे बहुत अच्छा भी करोगे और देश के लिए भी बहुत कुछ करोगे। तो वो क्या है, वो देश के लिए सुनता है, प्रशंसा होता है कि मैं देश के लिए कार्य करूंगा, ये तो बड़े गर्व की बात है, लोग मुझे जानेंगे। परमाणु बम बना था ना भारत में, तो जब परमाणु बम बना था तो एपीजे अब्दुल कलाम जी को कितनी प्रसिद्धि मिली थी, बहुत सारी प्रसिद्धि मिली। उसी प्रसिद्धि के कारण एक बार राष्ट्रपति भी चुने गए। तो उसी तरह की हम उसकी प्रशंसा करेंगे कि तुम टेक्निकल फील्ड में जाना चाहते हो, रिसर्च में जाना चाहते हो, तो ये कार्य करो, तुमको उस मुकाम पे पहुंचने से कोई नहीं रोक पाएगा। वो बड़े आनंदित होकर उस कार्य को करता चला जाएगा। निंदा, निंदा भी देखिए मोटिवेशन का बड़ा अच्छा कार्य करती है। निंदा, कोई गलत कार्य करता है तो यार ये गंदा आदमी है, ये ठीक काम नहीं करता, आप उसकी निंदा इस रूप में करते हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि आप उसको कुछ कहते हैं तो वो क्या उससे फील करता है कि यार ये गलत काम है तभी तो मुझे वो कह रहे हैं, आ, इस काम को मुझे नहीं करना चाहिए। यानी कहीं कहीं निंदा जो होती है ये सकारात्मक रूप में कार्य करना शुरू कर देती है। वो समाज के बीच में कोई उसको कह देता है तो उसको दिल पे लग जाती है कि समाज में पचास सौ लोग हों, उस बीच में किसी को कह दिया जाए कि तुम बहुत अच्छे नहीं हो, तुम ये काम बहुत गंदा करते हो, ये काम कर बहुत, तो उस वो सकारात्मक रूप में उसको ले लेता है कि मैं इनको अच्छा करके दिखाऊंगा। ठीक, वो जो निंदा अपने समाज के बीच में किया उसको वो सकारात्मक रूप में ले लेता है और सकारात्मक रूप में ले कहता है कि ये जो कार्य के लिए मुझे कहे हैं इनको मैं अच्छा करके दिखाऊंगा। वो काम ही छोड़ देता है और उसके लिए वो अच्छा कार्य करना शुरू कर देता है। तो वो निंदा भी देखिए मोटिवेशन का ही कार्य करती है। यानी किसी को बनाना है तो उस, किसी को बहुत अच्छा बनाना है तो प्रशंसा करके उसके अच्छे अच्छे तारीफों करके बनाया जा सकता है, और किसी की बुरी लत को छुड़वाना है तो उसकी किसी न किसी सकारात्मक रूप में नकारात्मक निंदा होती है, लेकिन नकारात्मक को हम सकारात्मक रूप में निंदा को लेके काम को आगे बढ़ाते हैं। इससे आदमी को बना भी सकते हैं, इसी से आदमी को बिगाड़ भी सकते हैं। ठीक, अगला है परिणाम व ज्ञान। परिणाम व ज्ञान क्या होता है भाई? कोई जो भी कार्य करते हैं हमको उसका परिणाम मिलता है। मान लीजिए हम एक पूरे साल भर पढ़े, बहुत अच्छे से तैयारी किए और लास्ट में एग्जाम होता है कि नहीं, एग्जाम होने के बाद क्या आता है, परिणाम आता है। यानी ठीक वही बात हम कोई किसी भी कार्य को करते हैं, मोटिवेट करते हैं कि ये कार्य करो, ये कार्य करो, ऐसे ऐसे तैयारी करो। जैसे मैं आपको एंट्रेंस के लिए बता रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ कि ये हमारे क्लास से आप जुड़िए, आप बिल्कुल फ्री सीट के हकदार होंगे। बिल्कुल आप हमारी बातें सुन रहे होंगे, समझ रहे होंगे, आप कहीं ना कहीं मोटिवेट होंगे कि सर तो कह रहे हैं कि इस क्लास को मनोविज्ञान की क्लास से इस ये वाला प्रश्न आएगा, तो आप मेरी क्लास को आप ज़रूर देखेंगे। और जब आप मेरी क्लास को देखेंगे तो मुझे लगेगा कि हाँ, आप कहीं ना कहीं मेरी बातों से प्रभावित हुए थे और मेरी क्लास को आप देख रहे हैं। तो उसके अनुसार जब आप मेरी बातों को समझते आगे बढ़ते चले जाएंगे और जब आपका एग्जाम आएगा और एग्जाम में आपके प्रश्न आपको दिखेंगे तो कहेंगे कि यार ये तो A to Z channel वाले जो पढ़ाए थे ये सारा का सारा प्रश्न उसी से आ गया है, तो आपको बहुत आनंद आएगा। और वो परिणाम जब आएगा कि फ्री सीट आपका रैंक आ गया, दस रैंक, पाँच रैंक, पाँच हज़ार रैंक, तीन हज़ार रैंक, तो आप और भी आनंदित होंगे। तो वही परिणाम है मोटिवेशन का कि ये ए टू जेड वाले कह रहे हैं कि ये ऐसे ऐसे तैयारी करो, ये चीज़ें आ रही हैं, ये चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं, आप इसको बस पढ़ते रहो, आपको फ्री सीट मिल जाएगी। तो आप बिल्कुल हमारे साथ जुड़े रहिए, ठीक। ज्ञान, भाई किसी भी चीज़ में ज्ञान की बहुत ज़रूरत पड़ती है। यानी अगर हमारे हमारे अंदर बोलने की शैली ना हो, किसी को मोटिवेट करने की, की शैली ना हो, तो हम किसी को मोटिवेट नहीं कर पाएंगे। कहा जाता है ना कि कुछ लोग पढ़े लिखे नहीं होते हैं, लेकिन बातचीत करने में इतने ज्ञानी होते हैं, इतने समझदार होते हैं कि कितना भी आदमी रूठा हो, कितना भी नाराज़ हो, उसको मना के लेके चले आते हैं। जैसे आपके कोई खासम खास नाराज़ हो गए, खासम खास, ठीक, तो वो आप उनको अपने तरीके से मनाने जाते हैं। भाई फ़ोन करते हैं, कॉल करते हैं, उनको कहते हैं, उनकी सारी सारी शर्तें मानते हैं, सारी शर्तों को मानने के बाद वो एग्री होता है, तब जाके कुछ दिनों तक तो ठीक चलता है, कुछ दिनों तक ठीक चलता है, फिर उसी वो रूट, रूटीन पे तो वो अगला वाला व्यक्ति क्या करता है भाई, वो मनाने कहता है कि उस दिन तो तुम कह रहे थे ऐसे, तो वो समय परिस्थितियों को देख के काम करता है। यानी ज्ञानी होना बहुत ज़रूरी है कि जैसी परिस्थितियां हो हमको उसी के अकॉर्डिंग काम करना है। यानी मोटिवेशन किस लेवल का, अरे यार कुत्ता है तो मैं तुम मार दोगे भग जाएगा, कुत्ते को मार दो डंडे से वो भग जाएगा। लेकिन अगर वहीं शेर रहता तभी क्या ये बात कही जा सकती थी क्या कि डंडा उठाओ उसको मारो शेर भग जाएगा? नहीं। आप मोटिवेशन का लेवल देखिए, परिस्थितियां देखिए, ज्ञान देखिए कि किस तरह का ज्ञान है, क्या व्यक्तित्व है उसका, उसी के अनुसार ज्ञान को बताइए कि इस व्यक्ति के साथ ऐसा व्यवहार किया जाता है, इस व्यक्ति के साथ ऐसा व्यवहार किया जाता है। वो ज्ञान ही बता पाएगा आपको। जैसे पिताजी के साथ आप कैसे व्यवहार करते हैं और अपने मित्रों के साथ कैसा व्यवहार करते हैं, दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर होता है ना, तो वही ज्ञान है। व्यक्ति एक ही रहता है, समय एक ही रहता है, लेकिन हम व्यवहार क्या करते हैं, अलग अलग तरीकों से करते हैं। I hope ये चीज़ें आपको अभिप्रेरणा का महत्व समझ में आएगा। अब हम बात करते हैं अभिप्रेरणा का उपयोग, जो हमारा टॉपिक है अब अभिप्रेरणा का उपयोग। आज ये टॉपिक समाप्त हो जाएगा। अभिप्रेरणा का आज जो टॉपिक है मोटिवेशन का, ये समा समाप्त हो जाएगा। सबसे पहले इसका क्या कार्य होता है, अभिप्रेरणा का उपयोग हम किस किस चीज़ों में करते हैं, तो सबसे पहले की बात करते हैं हम व्यवहार में नियंत्रण। व्यवहार में नियंत्रण, हम अपने व्यवहार को कैसे नियंत्रित करते हैं, हम अपने व्यवहार को मोटिवेशन के द्वारा नियंत्रित कर सकते हैं। कैसे? कि जैसे हम अपने आप को समझाते हैं, अपने आप को बताते हैं कि चोरी करना गलत बात है, चोरी करने से हमको समाज में कोई इज्जत, मान, मर्यादा, प्रतिष्ठा नहीं मिलेगी, उस चोरी के एवज में हमको जेल जाना पड़ेगा। तो ये क्या कर है, हम अपने आप को बता रहे हैं, अपने आप के अंदर विचार कर रहे हैं और मोटिवेट हो रहे हैं कि यार हमको जेल नहीं जाना है। तो हम अपने व्यवहारों में चोरी जो करने सीख रहे थे, चाहे चोरी करने के विचार बना रहे थे, इस चीज़ को अब दिमाग से निकाल दे रहे हैं। अब हमारा क्या कार्य होगा, हमको अच्छा बनना, हमको चोरी बिल्कुल नहीं करना, यानी गलत काम कोई भी नहीं करना है जो हमारे व्यवहारों को समाज में प्रतिष्ठा न दिला सके, हम पे एक असामाजिक प्राणी के तौर पे देखा जाए, हमको समाज से अलग देखा जाए, हम इस तरह के व्यवहार के साथ नहीं रह सकते समाज में। तो हम अपने व्यवहारों पर नियंत्रण करना सीख लेते हैं। कैसे? अपने आप मोटिवेट होके, अपने आप से ही प्रश्न करते हैं, अपने आप से ही उत्तर लेते हैं। कभी-कभी लोग अपने मन में बहुत सारी बातें करते हैं ना, जानते रहते हैं कि ये चीज़ गलत है, फिर भी उस कार्य को करते हैं, लेकिन किसी कार्य को करते हैं उसका मतलब वो कहीं ना कहीं से मोटिवेट हो रहे हैं। फिर जब काम गलत हो जाता है उसके बाद यार ये काम मैंने अच्छा नहीं किया, एक तरह से पछताते भी हैं जब उनको सज़ा मिलती है तो। ठीक, तो हम अपने व्यवहार को अभिप्रेरणा के द्वारा नियंत्रण कर सकते हैं। दूसरा है रुचियों का विकास। रुचि, रुचियों का विकास। रुचियों का विकास भाई, हम अपनी रुचियां बदल सकते हैं मोटिवेशन के द्वारा। कैसे? हम तो बनना चाहते थे इंजीनियर, लेकिन कोई हमसे मिला, उसने कहा कि यार इंजीनियरिंग करोगे पता नहीं नौकरी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, ये शिक्षक वाली नौकरी कर लो, टाइम से जाना है कॉलेज, टाइम से चले आना है, इसमें इतने दिनों की छुट्टियां रहती हैं, घर परिवार के आसपास जो विद्यालय होगा उसमें मिल जाएगा, आप जीवन भर वहीं नौकरी कर लोगे, घर परिवार भी देख लोगे, समाज भी देख लोगे और ज़िंदगी बड़े अच्छे से जियोगे। हम बनना चाहते थे इंजीनियर, लेकिन उसने इस तरह के सुझाव दिए, इस तरह के शिक्षक के बारे में शिक्षक के बारे में बताया कि इसके क्या क्या फ़ायदा होते हैं, और वही इंजीनियरिंग के बारे में बताया कि आप घर परिवार से अगर स्थितियाँ आपके पास नहीं रही, उस तरह के कारखाने नहीं रहे, तो आप घर से दूर ही जाके जॉब करोगे और साल भर में, दो साल में, छः महीने में एक बार घर आओगे। तो वो वाला जॉब चाहिए कि शिक्षक वाला जॉब चाहिए जो अपने घर पास पड़ोस में नौकरी मिल जाएगी, अच्छी खासी सैलरी होगी और आराम से अपना जीवन कट जाएगा। तो हम अपनी रुचियों में वहाँ से परिवर्तन कर लेते हैं। वो किस रूप में? अभिप्रेरणा के द्वारा। किसी ने मोटिवेट किया कि शिक्षक बढ़िया होता है कि इंजीनियर बढ़िया होते, तो सब अपने अपने जगह बढ़िया है भाई, मैं किसी फील्ड की या किसी क्षेत्र की बुराई नहीं कर रहा, लेकिन एक उदाहरण के तौर पर कर रहा हूँ कि बस आप किसी की खूबियों को इतने बेहतर तरीके से बता देते हैं कि वो पसंद आ जाता है। जैसे शादी विवाह के लिए जाते हैं तो लड़की को आप देखे रहें चाहे ना देखे रहें, लोग लड़कियों की खूबियाँ बताना शुरू करते हैं कि लड़की ऐसी पढ़ी लिखी है, इतनी गुनी है, ये खाना इतना स्वादिष्ट बनाती है कि हाथ उंगलियां चाटते रह जाओगे। वो इतना अच्छा व्यवहार करती है कि आपका परिवार एकदम खुश रहेगा। आपके माताजी की सेवा करेगी, आपके भाई थी, आपके पिताजी की सेवा करेगी, ये आपकी सेवा करेगी, तमाम उसकी खूबियों के बारे में बता दिया गया। तो आपका क्या होता है, जो मन होता है वो डाइवर्ट हो गया, यानी लड़की आपके लिए बेहतर नज़र आती है। ठीक शादी के बाद कुछ दिनों बाद बेचारा उल्टा हो जाता है, तो आप ढूंढना शुरू करते हो फलानवा कौन था, कह रहा था कि माता जी की सेवा करेगी, पिताजी की सेवा करेगी, हमारी सेवा करेगी, उल्टा ही सेवा करवा रही है। तो देखिए रुचियों में उस तरह से परिवर्तन होता है। ठीक, तीसरा है मानसिक विकास। मानसिक विकास, मानसिक विकास क्या होता है भाई? मन मस्तिष्क का बहुत तेजी के साथ विकास होता है, यानी मानसिक विकास क्या होता है, बहुत तेजी के साथ होता है। इसमें मोटिवेशन, आप सोचते हैं वो डीएम है, वो डीएम साहब हैं, तो आपका मन के अंदर उस तरह की उथल पुथल चलती है कि यार वो कैसे कैसे डीएम बना होगा, ठीक, आईएएस कैसे बना होगा। तो लोग बताते हैं कि ये देखो ये पढ़ाई होती है, ये एग्ज़ाम क्लियर करना होता है, ये वाइवा क्लियर करना होता है, फिर उसके बाद फाइनल मेरिट बनती है, उसके बाद सिलेक्शन होता है। आप किसी ज़िले में जाके, आप किसी सचिवालय में जाके एक प्रतिष्ठित पद पे आपके नौकर चाकर आपके आदेशों का बहुत सारा पालन होता है। तो आप उस तरह से आपका मानसिक विकास उस लेवल का होगा, तभी जाके आप कार्यों को कर पाएंगे। ठीक, तो हमको भी आईएएस बनना है तो क्या करेंगे, हमारा मानसिक स्तर अपने आप को, आपसे बढ़िया अपने आप को कोई नहीं जानता होगा। ठीक, मैं जानता हूं कि मेरी क्षमता क्या है, मैं अपने आप की क्षमता क्या है मैं बता सकता हूं। आप आकलन करेंगे, हमको अच्छा बुरा कह सकते हैं, लेकिन मैं अपनी क्षमता जानता हूं कि मैं क्या कर सकता हूं। ठीक, आप अपनी क्षमता जानते होंगे कि क्या कर सकते हैं। अब आईएएस के आपके बनने की क्षमता नहीं है, लेकिन कोई ज़बरदस्ती आपको आईएएस बनाने की फिराक में रहेगा तो ज़रूर आप थोड़ा बहुत ज़रूर उस चीज़ पे देखेंगे तो नहीं आईएएस सही तो पीसीएस तो बनेंगे ना बनेंगे। अगर अगर थोड़ा सा भी ध्यान देते रहेंगे, एकदम अनर्गल ही त्याग देंगे तो अलग बात है, लेकिन अगर थोड़ा भी उस पर ध्यान देते रहेंगे तो नहीं आईएएस तो पीसीएस तो, तो बनबे करेंगे। तो आपका वो मानसिक विकास है, आपको कहीं ना कहीं मोटिवेशन कर रहा था, मानसिक विकास में वृद्धि हो रही थी और आप उसके अभिप्रेरणा को समझ रहे थे। ठीक, अगला है चरित्र का निर्माण। चरित्र का निर्माण, भाई चरित्र का निर्माण तो सर्वोपरि होता है। मोटिवेशन में ये चीज़ें सबसे महत्वपूर्ण चीज़ें होती हैं कि चरित्र का निर्माण कैसे किया जाए। तो आप बताते हैं कि गांधी जी का चरित्र कैसा था, ये भगत सिंह का चरित्र कैसा था, सुभाष चंद्र बोस का चरित्र कैसा था, अनेक अनेक प्रकार के लोगों का चरित्र बताते हैं। कहते हैं ना आपके खानदान में आपके वो वाले बाबा थे वो बड़े अच्छे थे, उस परिवार में ये बालक बड़ा अच्छा है। किस रूप में कहता है भाई वो मोट, ये उसी रूप में कहता है क्योंकि वो उसके चरित्र को जानता है कि ये बालक उस घर में बड़ा अच्छा है। उससे तो आप क्या करते हैं, भैया के लोग सब कोई बढ़िया बढ़िया कह रहा है, हमको कोई नहीं कह रहा तो हम भी उन्हीं की तरह बनेंगे। यानी आप अपने भैया की तरह अब आचरण करना शुरू करते हैं, जैसा भैया करते हैं वैसा हम भी करेंगे। लोगों की वो सेवा करते हैं, लोगों की बात सुनते हैं, लोगों को समझते हैं, घर परिवार को संयमित रखते हैं, तो हम भी उन्हीं की तरह बनेंगे। तो लोग आपको भी कहते हैं कि ये बड़ा चरित्रवान है, अपने भाई की तरह बड़ा अच्छा है, पहले नहीं था लेकिन अपने भाई की तरह ये बड़ा अच्छा है, ये अपने दादाजी की तरह बड़ा अच्छा है, ये अपने पापा जी की तरह बहुत अच्छा है। लेकिन ठीक दूसरे पलट में अगर आप वैसा काम नहीं करते तो लोग कहते हैं उस घर में ये सबसे अच्छा विद्यार्थी नहीं है, चाहे उस घर में ये बड़ा गंदा लड़का है, ये बहुत बुरा लड़का है, इसका चरित्र अच्छा नहीं, उस घर में इतने अच्छे अच्छे लोग हैं, पता नहीं कैसे उस घर में ये है कि ये अभी तक चरित्र नहीं सीख, इसके चरित्र का विकास नहीं हो पाया। तो ये किस रूप में मोटिवेशन, मोटिवेशन आप किसी के घर परिवार का चरित्र देख के आप उसके अपना लेते हैं, किस रूप में कि भैया को अच्छा कहते हैं लोग, पापा को अच्छा कहते हैं तो मैं भी बनूंगा, वो किस रूप में मोटिवेशन यानी अभिप्रेरणा के रूप में। ठीक, लक्ष्य प्राप्ति, लक्ष्य प्राप्ति, लक्ष्य प्राप्ति में सहायक, लक्ष्य प्राप्ति में सहायक। भाई कोई लक्ष्य है उसको प्राप्त करवाना है तो भाई मोटिवेशन सबसे ज़रूरी है। इसका एक बहुत अच्छा उदाहरण दे रहा हूँ मैं, जिससे आप उदाहरण से चिर परिचित होंगे। श्रीलंका, भारत से श्रीलंका जाना था हनुमान जी को, हनुमान जी को नहीं जाना था। लोग समुद्र के किनारे सोच विचार रहे थे कि कौन लंका पे जाएगा और माता सीता जी का पता लगा के आएगा। तो लोग, कई लोगों को कहा गया, तो कोई ये कहा कि हम एक ही बार जा सकते हैं लेकिन मेरे अंदर वो क्षमता नहीं है कि मैं वापस आ सकता हूँ। कोई कहेगा कि मैं पूरे समुद्र को फांग नहीं सकता हूँ, मैं बीच में ही समुद्र में अटक जाऊँगा। तो कई लोगों से विचार हुआ। उसके बाद किसी को जामवंत जी बताते हैं कि ये हनुमान जी हैं, ऐसे प्राणी हैं यहाँ पे जो उस समय के हनुमान जी ऐसे हैं यहाँ पे जो लंका जा भी सकते हैं, माता सीता का पता लगा भी सकते हैं और वहाँ से सकुशल वापस भी आके हम लोगों को संदेश भी दे सकते हैं। तो ये उन वो लक्ष्य बनाते हैं। वहाँ पे एक लक्ष्य बनाया जाता है कि अब माता सीता का पता लगाना है तो हनुमान जी को भेजा जाएगा। तो लक्ष्य जब बना लिए तो उसको मोटिवेट करते हैं। किनको? हनुमान जी को मोटिवेट करते हैं लोग कि हनुमान जी आप बड़े ताकतवर हैं, आपने तो एक बार बचपन में सूर्य देव को ही निगल लिया था फल समझ के। तो उनको, उनकी बातें उनको मोटिवेट की जाती, आप बहुत ज्ञानी हैं, आप बहुत योद्धा, बहुत बड़े योद्धा हैं, उनको उनके वो याद दिलाया जाता है, उनके ज्ञान का याद दिलाया जाता है, उनके लक्ष्य का याद दिलाया जाता है कि आप बने कि आपका यहाँ जो जन्म हुआ है किस लिए हुआ है। तो वो आप जाएंगे और माता सीता का पता लगा के वापस आएंगे। तो वो उनको लक्ष्य बताया गया और लक्ष्य के अनुसार हनुमान जी जाते हैं लंका में और माता सीता का पता लगा के फिर वापस आते भी हैं। तो वो लक्ष्य किस रूप में उनको बताया गया कि आप कर सकते हैं या आप कोई काम कर सकते हैं। ठीक है, किसी भी बालक को, वो बालक थोड़ा सा पढ़ने में कमज़ोर हो तो भी आप उसको मोटिवेट करते हैं कि तुम ये काम कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो, कोई कुछ भी कहे तो मैं तुमको जानता हूँ, तुम ये काम कर सकते हो। ठीक, और लास्ट है संज्ञानात्मक विकास। संज्ञानात्मक विकास, संज्ञानात्मक विकास क्या होता है भाई? संज्ञानात्मक भाई जिस चीज का आपको ज्ञान कुछ देर बाद या थोड़ा बहुत ज्ञान आपको रहता है उसको संज्ञानात्मक विकास कहते हैं। यानी आप उसके बारे में थोड़ा बहुत ही जानते रहते, पूरी जानकारी आपको नहीं रहती है, ठीक, उसको संज्ञानात्मक विकास कहते हैं। अब यहाँ पे संज्ञानात्मक आप उस चीज़ के बारे में बताते हैं अच्छे से कि ये चीज़ें देखो इस क्रम में हुई, ऐसी ऐसी चीज़ें हुई, लोग ऐसा ऐसा काम करते हैं, ऐसा करने के बाद ये काम बहुत अच्छे से हो जाता है। किसी को कोई कार्य करना है, साइकिल से गोरखपुर जाना है, साइकिल से बनारस जाना है, देखो कई लोग हैं साइकिल से पूरे भारत की चक्कर लगा लिए हैं, कई लोग हैं पूरे भारत का चक्कर पैदल ही लगा लेते हैं। तो आप उनको तमाम लोगों का उदाहरण दे के संज्ञान में उनके ला के उनको बता के उनके बारे में, ऐसा नहीं है कि किसी ने नहीं किया है तो तुम ना करो, कई लोगों ने ये काम किया है, ये कारनामा किया है और तुम भी ये कर सकते हो। तो वो पूछेगा कैसे, तो आप उसके बारे में विधिवत वो चीज़ें बताते हैं कि ये वो ऐसे तैयारी किए थे, वो इस इस रास्तों को चुने थे जिससे वो भारत का भ्रमण पैदल ही कर लिए थे, चाहे साइकिल से कर लिए थे, चाहे मोटरसाइकिल से कर लिए थे, चाहे इतने दिनों के अंदर कर लिए थे। तो वो संज्ञानात्मक विकास होता है जिसमें मोटिवेशन बहुत अच्छे से दिया जाए तो कोई भी कार्य बड़े अच्छे ढंग से हो सकता है। I hope ये पूरी की पूरी क्लास आप लोगों को बड़े अच्छे से समझ में आ गई होगी। यहाँ पे मोटिवेशन का जो क्लास था, अभिप्रेरणा का जो क्लास था, यहाँ पे समाप्त होता है। हम अगले टॉपिक में बिल्कुल नए टॉपिक के साथ मिलेंगे और आपको नई ऊर्जा के साथ मिलेंगे। बिल्कुल आपके पढ़ाई के लिए हम सहयोगी बनेंगे। धन्यवाद।